मेह 24 घंटे के अंदर हिजबुल्ला लड़ाकों ने इसराइली सेना पर ऐसा खुंखार और बेर रहम हमला किया कि इसराइल के प्रधान मंत्री नेत न्याहू और रक्षा मंत्री यॉव गैलिंट के होश फाक्ता हो गए इसराइल को रत्ती भर उम्मीद नहीं थी कि हिजबुल्ला तेल अवीब के पास इसराइली सेना के गिलोट बेस को तबाह कर सकता है हिजबुल्ला के चीफ नसर अल्ला ने डंके की चोट पर दावा किया है कि हिजबुल्ला ने रॉकेट और ड्रोन हमलों से इसराइल के 22 सैनिकों को मार डाला लेबनान के अल्मयादीन टीवी चानल ने हिजबुल्ला और योरोप के अपने सूतरों के आधार पर जो दावा किया वो हैरान कर देने वाला है लेबनान के अल्मयादीन टीवी चानल के दावों के मताबिक इसराइल पर हिजबुल्ला ने दो चरणों में हमले किये हम आपको एनिमेशन के जरीए समझाने की कोशिश करते हैं कि आखिर हिजबुला ने इस्राइली सेना पर इतना बड़ा हमला कैसे किया अल मयादीन टीवी चानल के मताबिक हिजबुला ने इस बार ओपरेशन अर्बाइन के तहट इस्राइली सेना पर हमला किया है खबरों के मताबिक हिजबुला लडाकों ने इस्राइल की राजधानी तेल अवीव से कुछ किलोमीटर दूर इस्राइली सेना के गिलोट बेस और इन शेमर एर बेस को निशाना बनाया है हिजबुला ने हमले के पहले चरण के तहट इस्राइल की खूफिया यूनेट 8200 को निशाना बनाया है दामो के मताबिक शुरू में हिजबुला ने अंधा धुन रॉकेट से इस्राइली बेस पर हमले किये जिसमें ज्यादातर रॉकेट को इस्राइल के आईरन डोम ने तबह कर डाला है हिजबुला का दावा है ऐसा उसने जान बूच कर किया ताकि आईरन डोम की प्रतिरोध की शमता को खत्म किया जा सके अब दूसरा चरण समझे हिजबुला का दूसरा चरण इसके बाद हिजबुला ने इसराइल के गिलोट बेस पर दूसरे चरण का खौफनाक हमला किया हिच्ज बुल्ला ने अचानक से Same Road Drone से हमले किया हैं और ड्रोन हमला इतना तेज़ था कि गलोड बेस में बैठे सैनिकों को बचने का मौका तक नहीं मिला अलमयादीन टीवी चानल के मूताबिक हिच्ज बुल्ला के ड्रोन हमलों की बच्छा से इस्राइल की 22 सैनिक मारे गए हैं जबकि 74 इस्राइली सैनिक बुरी तरह से जखमी भी हुए हैं इस्राइल ने कल ही दक्षिनी लेबनान में मौझूद हिजबुला के 20 से जादा ठिकानों पर भयंग कर हवाई हमले किये थे इस्राइल के इस हवाई हमले में 15 बार एर स्ट्रा हिजबुला पर की गई थी इस्राइल ने इस हमले के बाद दावा किया था कि उसके हमले में दक्षिनी लेबनान में मौझूद हिजबुला का एक टॉप कमांडर मरा गया है हैरानी की बाद तो ये है कि इस्राइल के इतने बड़े दावे के महज 10 घंटे बाद ही हिजबु इस्राइल पर भारी पड़ा है हिजबुला और हिजबुला के दावों के मताबक आपरेशन अरबाइन इस्राइली सेना के लिए काल साबित हूआ है दावों के मताबिक हिजबुला ने महच एक ही हमले में इसराइल के 22 सैनिकों को जहां मारने का दावा किया है तो वही 74 सैनिक घायल भी हुए हैं हिजबुला का दावा है कि उसने अपने टॉप कमांडर हज महसिन उर्फ फाउद शुकर की हत्या का बदला इसराइली सेना से लिया है कमांडर फाउद शुकर को 30 जुलाई को बेरूत में एक मिसाइल हमले से इसराइल ने मार दिया था हिजबुला चीफ नसुरला के मताबिक ऑपरेशन अर्बाइन के तहट तेल अवीव से 40 किलोमेटर और लेबनान से 75 किलोमेटर दूर इसराइली सेना ठिकानों पर हिजबुला ने हमले किये हिजबुला ने एसराइल की खूफिया यूनिट को निशाना बनाया जो लगातार दक्षिनी लेबनान पर हमले कर रही थी एसराइली सेना भी मान चुकी है महच 12 घंटे के अंदर लेबनान की तरफ से हिजबुला ने 30 रॉकेट दागे हिजबुला के रॉकेट्स अल जलील को निशाना बनाया है पिछले एक घंटे में हिजबुला उत्तर एसराइल पर 60 से भी ज़ादा रॉकेट दागे हैं एसराइली सेना दक्षिनी लेबनान में हिजबुला पर हमले कर रही है इस्राइली सेना के मताबिक उसने हिजबुला के जबकिन के बाहरी इलाके राशाया अल फखर और येटर पर हवाई हमले किये है जबकि एक इस्राइली टैंक ने खियाम पर भयंकर हमले किये और इसके अलावा इस्राइली सेना ने अल वजानी पर भी हमले किये है हिजबला को कमजोर समझना शायद इसराइली सेना की सबसे बड़ी भूल साबित हो चुकी है इसराइली सेना बेशक गाजा के साथ साथ लिबनान पर घाता खमले कर रही हो लेकिन खुद इसराइल के टॉप सैन्य ओफिसर चेतावनी दे रहे हैं हिजबला को हमा समझना इसराइल सेना की बड़ी भूल साबित हो सकती है हम आपको इसराइल के इसराइली रिजर्व मेजर जनरल इज्याक ब्रिक के बयान और चेतावी दिखाते हैं जिसमें वो साफ साफ संके दे रहे हैं कि हिजबुला के सफाय के चकर में कहीं इसराइल का ही सफाया ना हो जाए बताने के रिजर्ड मेजर जनरल ब्रिक का साफ कहना है कि अगर लिबनान से सीधी और बड़ी जंग इसराइल ने की तो हिजबुला इसराइल के हिजबुला तेल अभीब गुश डैन को तबाह कर सकती है इसराइली जनरल ने ये तक कह दिया है कि अगर इसराइल ने लिबनान के साथ युद्ध को आगे बढ़ाने का फैसला किया तो इसके गंभीर परिणाम भुगतने होंगे उन्होंने यहां तक कहा कि इसराइली सेना के टॉप अफसरों की निरंथक होती जा रही है इसराइली चैनल बारा के साथ एक इंटर्व्यू में इसराइली जनरल ब्रिक ने ये तक कह दिया कि हिजबुला पर हमले का जूटा प्रचार बंद करें क्योंकि इसराइली सेना के पास सिर्फ छे डिविजन है हमास तक को खत्म नहीं कर सकती ऐसे हालात में लेबनान में हिजबुला से सीधी जंग इसराइली सेना की छे डिविजन नहीं कर पाएंगे और लेबनान युद इसराइल के वजूद पर बहुत भारी पर सकता है हलाकि इस्राइली जनरल ब्रिक खुलन खुला इस्राइली टीवी चानल पर इस्राइली सेना को कटगरे में खड़ा कर रही है इसके पीछे की सबसे बड़ी वजा है हिजबुला की जबर्दस सैनिक शमता इस्राइली सेना के खुद, इस्राइली सेना अलाकी खुद मानती है हिजबुला के पास 45,000 लड़ाके हैं जिसमें 20,000 सक्रिय रहते हैं 25,000 रिज़र्व में हैं हमास के विपरीत हिजबुला के पास शक्ती शाली मिसाइलों और रॉकेटों की सीरीज मौजूद है जिनकी संख्या वाशिंग्टन में मौजूद वार एक्सपर्ट के मुताबिक 2,000,000 तक है हिजबुला की 2,000,000 मिसाइल और रॉकेट इस्राइल के शक्ती शाली एफोस और मिसाइल रक्षा नेटवर्क को पूरी तरह से तबाह कर सकती है जरा हिजबुला के इस वीडियो को भी देखिये जहां एक विशाल सुरंग में हिजबुला के खतरनाक लड़ाके घातक हतियारों से लैस है दिखाई दे रही है वीडियो में हिजबुला के लड़ाके सूपर सोल्जर्स की तरह नजर आ रही है हिजबुला की सुरंगों की खास बात तो ये है कि ये लगभग दो मनजिल उची है सुरंग में घातक मिसाइले, रॉकेट भरे पड़े हैं, बड़े बड़े ट्रकू पर सैक्रों मिसाइले लदी हैं चौकाने वाला हिजबुला के वीडियो में नई इमाद चार सुरंग दिखाई गई हैं, अभी तक दुनिया हमास की सुरंगों के बारे में नहीं जाकती थी लेकिन पहली बार हिजबुला ने घातक हत्यारों सिल्ला सुरंग दिखाकर इसराईल और उनके सहयोग्यों के होश उड़ा दिये हैं दावा ये किया जा रहा है कि एरान की सुप्रीम लीडर खामने के कहने पर हिजबुला ने इसराईली सेना पर हमले तेस किये हिजबुला चीफ हसन असरलہ और सुप्रीम लीडर खामने कि कहने पर हिजबुला ने पहली बार सुरंग मिसालें इसराईल पर हमला करने के लिए खुल दी है इस हफ़ते इसराइली आर्मी रेडियो के मताबिक नेतनियाहू सरकार ने हिजबुला जंग के लिए अतिरिक 50,000 रिजब सैनिकों को बुलाने की मनजूरी दे दी है इसराइली सेना ने लेबनान में बंबारी कर हिजबुला के कई वरिष्ट कमांडरों को मार गिराया है इसके बावजूद हिजबुला के हमले रुकने का नाम नहीं ले रहे है ऐसे में कयास ये लगाए जा रहे हैं कि इस्जबुला के खिलाप जमीनी कारवाई कर सकते हैं हाला कि ایکسپ率 का मारना है कि हचजबॉला को जड़ से खत्म करना ऊस्याल के लिए आसान बिलकुल भी नहीं होगा फिलाज जस तरह से हचजबॉला ने ऊस्याल के बाईसैनिकों को मारने का दावा किया उससे साफ हो गया है कि अब हिजबुला और इसराइल में बेहत खूनी जंग जमीनी स्थर पर शुरू हो जाएगी तो ये फिलाल काफी जादा खौफनाख होगा ये देखने वाला कि आखिर इन दोनों की जंग और कितनी जादा तेज होगी हलाकि 22 सैनिक इसमें मारे गए हैं